Hello friends, welcome to Xmart Study 2.0 YouTube channel. तो साथियों, बिहार पुलिस में केवल अब तीन दिन शेष रह गए हैं। एक अक्टूबर से आपका पेपर है और आज इस क्लास में बिहार पुलिस के लिए स्पेशली टॉप 100 जीके जीएस के क्वेश्चंस करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। ये प्रश्न आपको डायरेक्टली आपको आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। तो बिना देरी किए हुए हर एक क्वेश्चन को देखना है नॉन स्टॉप। आपको पूरे 100 जीके जीएस के प्रश्न इस क्लास में लगातार कराने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए बिहार पुलिस के क्रैश कोर्स को शुरू करते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस। और आज के क्लास का पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ध्यान से देखिएगा। गीता रहस्य नामक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया है? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। और देखिए, गीता रहस्य नामक ग्रंथ ये बाल गंगाधर तिलक के द्वारा रचित है, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखा गया है। राइट है ऑप्शन नंबर बी। आप सभी साथियों से रिक्वेस्ट है क्लास को एक लाइक जरूर कर देना। क्लास अगर पसंद आए तो अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा और आप में से कोई भी साथी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। चलिए आज का अगला क्वेश्चन है, किस सदन में अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो ध्यान से देखिएगा, इनमें से वो कौन सा सदन है जिस सदन का अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राज्यसभा का। अब देखिए राज्यसभा के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति पदेन अध्यक्ष होते हैं राज्यसभा के। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राज्यसभा। अगला है, नायक समिति का संबंध किससे है? तो देखिए नायक समिति का संबंध है साथियों छोटे छोटे उद्योगों से, लघु उद्योग से। याद रखिएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लघु उद्योग से। क्वेश्चन नंबर चार, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थापित है? तो साथियों ध्यान से देखिएगा, भारतीय हीरा संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सूरत में। अगर आपसे पूछे भारत में सबसे अधिक हीरा कहाँ पर उत्पादन होता है तो फिर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश। ठीक है, क्योंकि भारत में सबसे अधिक हीरा का उत्पादन तो मध्य प्रदेश में होता है, लेकिन भारतीय हीरा संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो याद रखिएगा सूरत में। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सूरत। चलिए आज का अगला क्वेश्चन है, निम्न इतिहासकारों में से किसने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा? तो इनमें से वो कौन से इतिहासकार हैं जिन्होंने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा था? देखिए करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी, बदायूनी ने। अगला है, राष्ट्रपति को कौन सहायता एवं मंत्रणा देता है? तो साथियों देखिए राष्ट्रपति को सहायता एवं मंत्रणा कौन देता है? तो संघीय मंत्रिमंडल या मंत्रिपरिषद, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, बंगाल का द्वैध शासन कब से कब तक चला था? तो देखिए बंगाल में द्वैध शासन की शुरुआत हुई थी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी से, जो कि चला था साथियों सत्रह सौ तक, क्योंकि 1773 में वारेन हेस्टिंग्स ने इसको समाप्त कर दिया था। तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी 1765 से 1772 तक। अगला है, चित्रा उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? तो देखिए चित्रा उपन्यास के लेखक कौन है? याद रखिएगा Rabindranath Tagore, option number C. Vallabh Bhai Patel को सरदार की उपाधि उनकी कुशल संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन के दौरान दी गई थी? तो देखिए वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि बारदोली सत्याग्रह में दिया गया था, जो कि 1928 में हुआ था। नेक्स्ट है, 1922 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा यह उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा? तो ध्यान से देखिए 1922 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा यह उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा? तो करेक्ट आंसर है साथियों महात्मा गांधी के द्वारा। करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रीय या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 की अध्यक्षता की थी? तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 की अध्यक्षता किसने की थी? तो राइट है साथियों वल्लभ भाई पटेल ने, ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से कौन सी समिति भारत में निर्धनता के अनुमानों से संबंधित रही? तो देखिए इनमें से वो कौन सी समिति है जो भारत में निर्धनता के अनुमानों से संबंधित रही? तो राइट है ऑप्शन नंबर ए विजय केलकर समिति। अगला क्वेश्चन है, किसी भी अभियुक्त की फांसी की सजा को बदलने या कम करने का अधिकार किसे दिया गया है? तो साथियों ध्यान से देखिए, किसी भी अभियुक्त की फांसी की सजा को बदलने या कम करने का अधिकार किसे दिया गया है? तो भारत के राष्ट्रपति को। भारत के राष्ट्रपति के पास वह अधिकार है कि किसी भी अभियुक्त की फांसी की सजा को बदलने या उसको माफ करने या उसको कम करने का अधिकार दिया गया है। अगला है फ्री ट्रेड टुडे पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिएगा फ्री ट्रेड टुडे पुस्तक के लेखक हैं Jagdish Bhagwati ji, option number B. Dharmat का युद्ध निम्न में से किनके बीच लड़ा गया? तो देखिए धर्मत का युद्ध हुआ था अप्रैल सोलह ईस्वी में, और ये किनके बीच लड़ा गया था? तो औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में। साथियों याद रखिएगा औरंगजेब और दारा शिकोह दोनों आपस में भाई थे, दोनों ही शाहजहां के पुत्र थे। इन दोनों के ही बीच में धर्मत का युद्ध हुआ था अप्रैल सोलह ईस्वी में। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा अभिलेख कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है? तो देखिए इनमें से वो कौन सा अभिलेख है जो कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है? याद रखिएगा हाथी गुम्फा अभिलेख, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? तो ध्यान से देखिए निम्नलिखित में से वो कौन सा राजा है जो सिकंदर महान का समकालीन था? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी घनानंद। अगला है, हमारे धर्म रसोई घर में है, हमारे भगवान खाना बनाने के बर्तनों में है, आज हिंदू धर्म मत छुओवाद बन गया है, यह किसने कहा था? तो इस कथन को कहा था स्वामी विवेकानंद जी ने, option number B right answer है। अगला है, किस विदेशी राजा ने गुर्जर प्रतिहार वंश को अल गुजर एवं इस वंश के शासकों को बोरा कहकर पुकारा था? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी असम सुदी ने।
नेक्स्ट है, बौद्ध ग्रंथ पीटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? तो साथियों देखिए, बौद्ध ग्रंथ जो है पीटकों या पीटक, उनकी रचना किस भाषा में की गई थी? तो पाली भाषा में। Option number C right answer है। किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार है? तो इनमें से वो कौन सा सिख गुरु सिख गुरु है जिनका वध औरंगजेब ने करवा दिया था? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी गुरु तेग बहादुर जी का। किस कारण? तो इस्लाम न स्वीकारने के कारण। अगला है, निम्नलिखित राज्य युग्मों में से किसे राज्यसभा राज्यसभा के समान प्रतिनिधित्व प्राप्त है? यानी कौन से दो राज्य हैं, ठीक है, जिन उन दो राज्यों में राज्यसभा के लिए समान समान सीटें आरक्षित हैं। तो एक तो होगा आपका मध्य प्रदेश और एक गुजरात। इन दोनों राज्यों में राज्यसभा के लिए ग्यारह ग्यारह सीटें आरक्षित हैं। तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी। देखिए मध्य प्रदेश में भी राज्यसभा के लिए ग्यारह सीटें हैं और गुजरात में भी ग्यारह सीटें हैं, तो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा साठ वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई थी? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा इकतालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक निम्नलिखित में से कौन अपने पद पर रह सकता है? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर सी राज्यपाल। देखिए राज्यपाल जो है जब तक भारत के राष्ट्रपति चाहे तब तक वह अपने पद पर बने रह सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है? तो देखिएगा इनमें से कौन सा दर्रा है जो सिक्किम में स्थित है? तो नाथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि नाथुला दर्रा और जेलेपला दर्रा दोनों ही सिक्किम राज्य में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन जनजाति मौसमी प्रवास से संबंधित है? तो देखिए इनमें से वो कौन सी जनजाति है जो कि मौसमी प्रवास से संबंधित जनजाति है? तो राइट है साथियों ऑप्शन नंबर बी भोटिया जनजाति। अगला है कपिलधारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो देखिएगा कपिलधारा जलप्रपात ये नर्मदा नदी पर स्थित है। राइट है option number C, very very important question है, जरूर आपसे पूछा जाएगा। नदी, झील, तालाब, इन सबसे क्वेश्चन जो है आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे। अगला है भारत में बीमारू राज्यों में सबसे घना आबाद कौन सा राज्य है? अब बीमारू राज्यों में यानी देखिए बीमारू राज्यों में यानी जो राज्य कम आ, कम शिक्षित हैं, जो थोड़ा गरीबी रेखा के नीचे हैं, उन राज्यों में। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा बिहार का। ठीक है, बिहार, उत्तर प्रदेश बीमारू राज्य के अंतर्गत नहीं आता है। देखिए बिहार जो है, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, ये सभी बीमारू राज्य के अंतर्गत आते हैं। और इनमें से बिहार का जनसंख्या या, क्या बोला है, घना आबाद ना, बिल्कुल। तो जनसंख्या जो है बिहार का एक सौ दशमलव चार मिलियन है साथियों 2011 के जनगणना के अनुसार। यानी जनसंख्या की दृष्टि से बिहार जो है भारत का तीसरा सबसे बड़ा राज्य है। सबसे अधिक जनसंख्या आपका उत्तर प्रदेश का है, दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर बिहार आता है। तो बीमारू राज्यों में सबसे घना आबाद है बिहार का, याद रखना ऑप्शन नंबर ए।
भारत की अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवा कौन सी है? तो करेक्ट आंसर होगा Air India, option number C correct answer है। अगला है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है, यानी इनमें से कौन सा एक जोड़ा गलत है। चलिए देखिए, अलवर जो है ये राजस्थान में है, हरिद्वार उत्तराखंड में है, मुदेर या मदुरई तमिलनाडु में है, झांसी ये मध्य प्रदेश में नहीं है, झांसी तो उत्तर प्रदेश में है, तो ये जोड़ा गलत है, यही आपका आंसर होगा। अगला है, देश की प्रमुख जीप निर्माता कंपनी जो है Mahindra and Mahindra company limited, ये किस स्थान पर स्थित है? तो करेक्ट आंसर होगा गुड़गांव में साथियों, गुरुग्राम में स्थित है, हरियाणा में ये, ऑप्शन नंबर बी। माफ करना, माफ करना, माफ करना, माफ करना, Mahindra and Mahindra company limited पूछा है ना, मारुति नहीं। देखिए Mahindra and Mahindra company limited ये पुणे में स्थित है साथियों, पुणे महाराष्ट्र में। गुरुग्राम या गुड़गांव में आपका मारुति, मारुति सुजुकी स्थित है ना, मारुति सुजुकी उद्योग जो है ये आपका गुरुग्राम या गुड़गांव में स्थित है। और महिंद्रा एंड महिंद्रा टेलीकॉम या महिंद्रा कंपनी लिमिटेड जो है ये पुणे में स्थित है, याद रखना। अगला है, भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण बिजली संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो करेक्ट है साथियों हिमाचल प्रदेश में। देखिए भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण बिजली संयंत्र ये कहाँ स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में। अगला है, भारत के पश्चिमी समा पश्चिमी तट पर का उत्तरी भाग जो है ये किस नाम से जाना जाता है? तो ध्यान से देखिए, भारत के पश्चिमी तट का उत्तरी भाग ये साथियों कांकना तट के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, भारत के सुंदरपुर में कौन सा देश भारत के साथ सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत के सुंदरपुर में कौन सा देश है जो भारत के साथ सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? तो देखिएगा राइट आंसर है म्यांमार, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, ग्रीष्म काल में आने वाले तूफानों को निम्नलिखित में से किस राज्य में काल वैसाखी के नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा ग्रीष्म काल में आने वाले तूफानों को निम्नलिखित में से किस राज्य में काल वैसाखी के नाम से जाना जाता है? तो पश्चिम बंगाल में, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? तो देखिए महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका अठारह सौ तिरानवे में गए थे और लगभग 21 वर्ष के बाद वो 1915 में 9 जनवरी 1915 को वापस लौटे थे। तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर है 1915। अस्तोमा सदगमया कहाँ से लिया गया है? तो देखिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए ऋग्वेद से। किस मुगल बादशाह के दुर्भाग्य पर व्यंग्य करते हुए यानी मजाक उड़ाते हुए लेनपुल ने लिखा है कि वह जीवन भर ठोकरें खाता रहा और ठोकर खाकर ही उसके जीवन का अंत हुआ? तो ये साथियों हुमायूं के बारे में लिखा है लेनपुल ने, याद रखना ऑप्शन नंबर सी। किस रचना में नारी को सूरा और पांसा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए मैत्रायणी संहिता में। अगला है, एक अच्छे ईंधन के लिए आवश्यक शर्त क्या होनी चाहिए? तो साथियों देखिएगा एक अच्छे ईंधन के लिए आवश्यक शर्त होनी चाहिए उपयुक्त सभी। देखिएगा उसका ऊष्मीय मान उच्च होना चाहिए, उसे आसानी से दहनशील होना चाहिए और उसका ज्वलन ताप उपयुक्त होना चाहिए, उपयुक्त सभी। अगला है, किसी द्रव का बाष्पीकरण होने से उसका तापमान पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो ध्यान से देखिए, किसी द्रव का बाष्पीकरण होने से उसका तापमान जो है वो घट जाता है, याद रखिए ऑप्शन नंबर भी घटेगा। अगला है, डायोड वह युक्ति है जो धारा को क्या करता है? तो देखिए डायोड वह युक्ति है जो धारा को एक दिशा में प्रभावित होने देती है, याद रखना ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। डायोड वह युक्ति है जो धारा को एक दिशा में प्रभावित होने देती है। अगला है, पूर्ण विकिरण उत्तापमापी किस सिद्धांत पर आधारित है? तो करेक्ट है स्टीफन के प्रभाव पर, याद रखिए स्टीफन हॉकिंग के सिद्धांत पर कार्य करता है पूर्ण विकिरण उत्तापमापी। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी पोटासियम। देखिए ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? सिंपल क्वेश्चन है, करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए पक्षियों का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? तो देखिए ऑक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? तो याद रखिएगा carbon dioxide gas, option number A. Next question है, प्रोग्राम हेतु सर्वप्रथम विकसित की गई नई कंप्यूटर भाषा कौन सी है? तो देखिएगा प्रोग्राम हेतु सर्वप्रथम विकसित की गई कंप्यूटर भाषा थी फोर्ट्रान, याद रखना ऑप्शन नंबर ए। अगला है, लोकसभा में राजवार सीटों का आवंटन 1971 के जनगणना पर आधारित है, यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत होगा? यानी देखिए लोकसभा में जो हर एक राज्यों को सीटें बांटी गई हैं वो 1971 के जनगणना पर आधारित है, ये कब तक कब तक जो है वैसा ही रहेगा? तो याद रखना 2026 तक, ऑप्शन नंबर बी। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सी योजना भारत सरकार द्वारा आरंभ नहीं की गई है? तो ध्यान से देखिएगा साथियों, वृद्धा पेंशन योजना, भारत निर्माण योजना और कुटीर ज्योति योजना, ये तीनों तो भारत सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई है, लेकिन जीवन तरंग योजना ये भारत सरकार के द्वारा आरंभ नहीं की गई है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। विचित्र चित मत विलास आदि उपाधि धारण करने वाला पल्लव शासक कौन था? तो ध्यान से देखिएगा, विचित्र चित मत विलास आदि उपाधि धारण करने वाला पल्लव शासक कौन था? तो करेक्ट है महेंद्र वर्मन द्वितीय, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, ब्रिटिश नागरिकों को सर्वप्रथम किस वर्ष भारत में भूमि खरीदने एवं बसने की अनुमति मिली थी? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी 1833 में। अगला है, आत्मनिर्भरता किसका मुख्य उद्देश्य था? तो देखिए आत्मनिर्भरता ये साथियों सातवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था, याद रखिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से विजयनगर राज्य का प्रथम राजवंश कौन सा था? तो देखिए विजयनगर राज्य की स्थापना 1336 में हरिहर और बुक्का नामक भाइयों ने मिलकर किया था और इसका प्रथम राजवंश कौन सा था? तो याद रखिएगा संगामा, ऑप्शन नंबर बी। <clears throat> मुस्लिमों को सेना में नियुक्त करने वाला विजयनगर का प्रथम शासक कौन था? तो देखिए राइट है ऑप्शन नंबर ए देवराय प्रथम। अगला है, किस सुल्तान ने सैनिकों को भू अनुदान के स्थान पर नगद वेतन देने की प्रथा चलाई थी? तो सैनिकों को नगद वेतन नगद वेतन देने की प्रथा किसने चलाई थी? तो याद रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी ने, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित राज्यों में से किसके द्वारा अपना वन अपना धन योजना प्रारंभ की गई है? तो करेक्ट है हिमाचल प्रदेश के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। समाजवाद का अर्थ क्या है? तो साथियों समाजवाद का अर्थ होता है सामाजिक न्याय, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। अगला है, निम्न में से किस स्थान को Periplus of the Erythraean Sea में पोडुके नाम से संबोधित किया गया है? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी अरिकामेडु को। अगला है, हर्ष या हर्षवर्धन के शासनकाल में उत्तर भारत का सबसे महत्वपूर्ण शहर कौन सा था? तो देखिएगा राइट आंसर है Kannauj, option number C. Next है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो करेक्ट है option number D Lord Palmerston. Next है, बंगाल और उड़ीसा में वैष्णववाद को लोकप्रिय बनाने का श्रेय किसे है? तो देखिएगा बंगाल और उड़ीसा में वैष्णववाद को किसने लोकप्रिय बनाया था? तो चैतन्य महाप्रभु ने। राइट है ऑप्शन नंबर ए। संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकार प्रदान किया जाता है? तो राइट है अनुच्छेद 18 के अंतर्गत। अगला है, वह भारतीय राज्य जिसका वित्तीय लेन देन भारतीय रिजर्व बैंक के माध्यम से नहीं होता था, ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाता जम्मू कश्मीर, लेकिन अभी जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हट गया है तो ये क्वेश्चन अब नहीं पूछेगा। अगला केंगा, केंगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ अवस्थित है? तो देखिए केंगा परमाणु विद्युत संयंत्र ये साथियों कर्नाटक में स्थित है, option number A right answer है। खजुराहो के मंदिर का संबंध किससे है? तो देखिए खजुराहो के मंदिर जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, ये शैव संप्रदाय, वैष्णव संप्रदाय और जैन संप्रदाय इन तीनों से संबंधित है। तो राइट है ऑप्शन नंबर डी एक, दो और तीन तीनों से। किसान क्रेडिट कार्ड योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो राइट है उन्नीस सौ अंठानबे में, याद रखिएगा। अगला है, चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से जुड़े थे? तो देखिए चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से जुड़े थे? तो राइट है गौड़ीय संप्रदाय से, ऑप्शन नंबर सी। गोवा, दमन और दीव का उपनिवेशीकरण मूलतः किया गया था किसके द्वारा? तो देखिएगा साथियों गोवा, दमन और दीव का उपनिवेशीकरण यह मूलतः किया गया था किसके द्वारा? तो राइट है ऑप्शन नंबर डी पुर्तगालियों के द्वारा। अगला है, किस वेद में सभा को नरिष्ठ अर्थात सामूहिक वाद विवाद का अनुलंघनी कहा गया है? तो किस वेद में? तो राइट है अथर्ववेद में, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस गृह से स्थापित किया वह कौन थे? तो देखिए अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के किस गृह में स्थापित किए थे? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी कछवाहों के साथ, याद रखना। अगला है, झंडा गीत किसने लिखा है? तो झंडा गीत के लेखक कौन है? तो श्यामलाल गुप्त पार्षद, राइट है ऑप्शन नंबर डी। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विभिन्न राज्यों से संबंधित विशिष्ट प्रावधान का उल्लेख है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद 371 में। जैसे कि अनुच्छेद 371 का में नागालैंड के बारे में बताया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, समस्थानिक होते हैं आ, किसी एक ही तत्व के परमाणु जिनका क्या हो? बिल्कुल समस्थानिक यानी आइसोटोप उसे बोलते हैं जिसका परमाणु भार आ, किस जिसका परमाणु भार भिन्न किंतु परमाणु क्रमांक समान होता है। तो ऑप्शन नंबर भी करेक्ट होगा साथियों, जिसका परमाणु भार अलग अलग होता है लेकिन परमाणु संख्या जो है वो सेम होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया है? तो करेक्ट है सी डैक ने, ऑप्शन नंबर ए सी डैक जो कि पुणे में स्थित है, याद रखिएगा, ठीक है। आज का अगला क्वेश्चन है, एक नॉटिकल मील बराबर कितना होता है? तो देखिए एक नॉटिकल मील बराबर होता है 1.85 किलोमीटर, ऑप्शन नंबर सी। कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? राइट है ऑप्शन नंबर सी सात वर्षों तक। आज का अगला क्वेश्चन है, भारतीय राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? तो राइट है साथियों ऑप्शन नंबर बी 1956 में, और वह पहला राज्य कौन सा था जिसका भाषाई आधार पर पुनर्गठन किया गया था? तो याद रखिएगा आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? तो राइट है ऑप्शन नंबर डी संयुक्त राज्य अमेरिका में। संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख मिलता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में, जो कि साउथ अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। देखिए अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल से संबंधित है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन से संबंधित है और अनुच्छेद 360 ये वित्तीय आपातकाल से संबंधित है। अगला है, किसी कैदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए किस रेट की, किस रीट की आवश्यकता होती है? तो करेक्ट है साथियों बंदी प्रत्यक्षीकरण रीट की, ऑप्शन नंबर ए। वर्तमान समय में भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार एक किस प्रकार का अधिकार है? तो राइट है ऑप्शन नंबर बी वैधानिक अधिकार, जो कि वर्तमान में संविधान के अनुच्छेद 300 का क में वर्णित है। अगला है, छह वर्ष से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए मूल अधिकार। नीति निर्देशक तत्व का महत्व किसके लिए है? तो देखिए नीति निर्देशक तत्व जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से इक्यावन में वर्णित है, संविधान के भाग चार में इसका उल्लेख मिलता है और ये आयरलैंड के संविधान से लिया गया है और इसका महत्व जो है राज्य के लिए है, ऑप्शन नंबर बी राज्य। भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? तो राइट है ऑप्शन नंबर एक गोवा राज्य में। अगला है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में से किस अनुच्छेद का संबंध अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से है? तो राइट है अनुच्छेद इक्यावन का, ऑप्शन नंबर सी। संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति।
भारत की पार्लियामेंट का उद्घाटन कब हुआ था? तो राइट है ऑप्शन नंबर डी 1927 ईस्वी में। राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका का शक्तियां किसमें निहित होती है? तो करेक्ट है साथियों, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति में। अगला है, राष्ट्रपति पद के चुनाव से संबंधित विवादों को किसे निर्देशित किया जाता है? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर याद रखिए डी उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट को। राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए कितने समय के अंदर? तो छः माह के अंदर, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, भारत में राष्ट्रपति राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो राइट है ऑप्शन नंबर डी बारह सदस्यों को। भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था कहाँ, किसके द्वारा? तो याद रखिएगा साथियों, सभी साथी संविधान सभा के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। कौन सा वायु प्रदूषक दिल्ली में मोटरों से नहीं निकलता है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा कार्बन मोनोऑक्साइड। अगला है, विनाइट्रोजनीकरण पर उत्पन्न दृश्य गैस किसकी क्रिया से उत्पन्न होती है? तो करेक्ट आंसर है साथियों, देखिए विनाइट्रोजनीकरण पर उत्पन्न दृश्य गैस किसकी क्रिया से उत्पन्न होती है? तो राइजोबियम स्पीसीज के द्वारा। अगला है, संविधान का वह कौन सा भाग है जो संविधान के निर्माताओं के मस्तिष्क और उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करता है? तो राइट है साथियों, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ऑप्शन नंबर ए। भारत में संघ राज्यों का प्रशासन होता है किसके द्वारा? तो देखिए भारत में संघ राज्यों का प्रशासन होता है राष्ट्रपति के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। भारत को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौमिक सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? तो करेक्ट है माउंटबेटन योजना के नाम से, ऑप्शन नंबर सी। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो doctor Sachchidanand Sinha ji, option number C. सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति कौन है? तो करेक्ट है option number A Rajiv Gandhi. अंतिम क्वेश्चन है, राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? तो देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? तो नरगिस दत्त। साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे ये पूरे 100 क्वेश्चन Bihar police constable के लिए। आपको आज का क्लास कैसा लगा है जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। क्लास को एक लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक स्वस्थ रहें, ऑल द बेस्ट आप सभी साथियों को। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम, जय हिंद सभी को।